हेलो पढ़ाकूज, welcome back to my channel that is concept clear centre where all concepts are crystal clear. आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं a fine balance novel की समरी को। इस नॉवल को लिखा है rohinton mistry ने। ये नॉवल हमें इंडिया में जो कास्ट डिस्क्रिमिनेशन होता है उसके बारे में बताएगी और साथ ही इंदिरा गांधी के टाइम पे जो इमरजेंसी लगाई गई थी वो भी इस नॉवल में बताया है। समरी स्टार्ट करने से पहले फ़ीस सबमिट कर दें, जो कि ये वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना। So without wasting any time let's start. इस नॉवल में फोर मेन कैरेक्टर्स हैं, ओम प्रकाश, दीनदयाल, ईश्वर एंड मनिक। ये पूरी नॉवल इन्हीं चार मेन कैरेक्टर्स के अराउंड घूमती है। ये नॉवल बहुत कॉम्प्लिकेटेड है क्योंकि इस नॉवल में इन सभी कैरेक्टर्स का पास्ट और प्रेजेंट दोनों को लिंक करके बताए, इसलिए दिमाग लगा के पूरी वीडियो देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं करिएगा, वरना कुछ भी समझ में नहीं आएगा। स्टार्ट करते हैं हम दीना दयाल से। ये फीमेल है। इनके फादर एक डॉक्टर थे और वे चाहते थे कि दीना भी बड़ी होकर डॉक्टर बने, तो इसलिए उसको डॉक्टर की पढ़ाई करवाते हैं। लेकिन इनके फादर की डेथ हो जाती है और दीना अपनी पढ़ाई पूरी नहीं कर पाती। तो क्या होता है, दीना अपने बड़े भाई नुस्वा के ऊपर निर्भर हो जाती हैं। नुस्वा दीना के बड़े भाई हैं। इन्होंने दीना की पढ़ाई भी छुड़वा दी थी। फिर बाद में ये दीना की शादी करवा देते हैं ताकि दीना सेटल हो सके। लेकिन शादी के तीन साल बाद दीना के हस्बैंड की डेथ हो जाती है साइकिल से जाते वक्त। तो इसके बाद दीना ने सोचा कि वे अब अपने पैरों पर खड़ी होंगी, तो इन्होंने बॉम्बे में एक अपार्टमेंट किराए पर लिया और टेलर का काम स्टार्ट किया। लगभग बीस साल तक वे टेलर का काम करती हैं। फिर इनकी जो आंखें होती हैं उसकी रोशनी कम होने लगती है। अब ये एक मिडिल एज वुमेन है। फिर दीना के अपार्टमेंट में तीन लोग रहने आते हैं, ओम प्रकाश, ईश्वर और मनिक। ओके, अब हम बात करते हैं ओम प्रकाश और ईश्वर के बारे में। ईश्वर ओम प्रकाश का चाचा है और ओम प्रकाश ईश्वर का भतीजा है। ईश्वर के पिता का नाम है नारायण और नारायण ईश्वर के भाई हैं। अब इनके पास्ट के बारे में हम जानते हैं। जो ओम प्रकाश और ईश्वर हैं ये निचली जाति के लोग हैं। ये चमार हैं। चमार वे होते हैं जो चमड़े का काम करते हैं। ओके, और इन सब पर दबाव है अपर कास्ट के लोगों का कि तुम ये काम नहीं छोड़ सकते। मतलब हमें कास्ट या डिस्क्रिमिनेशन भी देखने को मिल रहा है। दुखी, जो कि ईश्वर और नारायण के पिता हैं, दुखी ने सोचा मैंने अपनी पूरी लाइफ कॉबलर का काम किया है, तो वे चाहते थे कि उनके बेटे ईश्वर और नारायण थोड़ा अच्छा काम करें। तो दोनों बेटों को टेलर का काम सिखाया। तो इस पर उनके गांव के ठाकुर ने कहा, तेरी हिम्मत कैसे हुई अपने बच्चों को टेलर बनाने की? ठाकुर एक ऊंची जाति मानी जाती है। तो इसने क्या किया, दुखी और उसके पूरे परिवार को ज़िंदा जला दिया और नारायण को पेड़ से लटका दिया। पर जो ओम प्रकाश और ईश्वर थे वो बच गए थे। अब दोनों के प्रेजेंट की बात करते हैं। ये दोनों बॉम्बे आ चुके हैं कमाने के लिए। शुरू में ये बॉम्बे के स्लम में रहते थे, बाद में दीना के अपार्टमेंट में रेंट पर रहने लगे। ओके, क्योंकि दीना के यहाँ ये काम करने लगे थे।
अब नॉवल में हमें मनिक के बारे में बताया जाता है। ये एक कश्मीरी लड़का है और पढ़ने में बहुत तेज़ था। इनके फादर कोला बनाते थे, पर इंडस्ट्रियलाइजेशन आने की वजह से वे बेरोज़गार हो गए थे। मनिक के फादर दीना दयाल के हस्बैंड के फ्रेंड थे, जिनकी डेथ हो गई है। मनिक को अपनी पढ़ाई कंप्लीट करनी थी तो वे दीना दयाल के घर में रहने लगते हैं। ये तो हमने पास्ट के बारे में जाना है, दीना, मनिक, ईश्वर और ओम प्रकाश के बारे में। अब इनके प्रेजेंट के बारे में बात करते हैं। दीना एक अपार्टमेंट में रह रही हैं क्योंकि इसे खुद के पैरों पर खड़ा होना है, नुस्वा पर डिपेंड नहीं रहना। दीना मिड एज हो चुकी हैं तो उन्हें एक एक्सपोर्ट कंपनी जो कि गारमेंट्स का काम करती है उसे कपड़े सिलकर देना होते हैं, तो वे ओम प्रकाश और ईश्वर को हायर करती हैं क्योंकि दोनों को टेलर का काम आता था। और मनिक भी रहने आ जाता है दीना के साथ। ये तीनों रेंट देते थे दीना को, और दीना ओम प्रकाश और ईश्वर को काम करने के बदले में पैसे देती थी। अब जो दीना है उन्होंने अपार्टमेंट लिया था रहने के लिए, पर वे यहाँ पर एक छोटा सा बिजनेस चला रही थी। दीना का जो रेंट कलेक्टर है, जो मकान मालिक है, उसका नाम है इब्राहिम। ये बहुत दबंग आदमी था। ये दीना को धमकियाँ देता रहता था कि रेंट पे करो, रेंट पे करो, ज़रा से भी लेट हो जाती थी तो गंदी गालियाँ भी देता था। अपार्टमेंट में बिज़नेस क्यों चला रही हो ऐसे सवाल भी करता था और कहता था तुम बिज़नेस चला रही हो तो मैं इसका किराया बढ़ा दूंगा। इन सब से बचने के लिए दीना एक झूठ बोलती है कि ईश्वर उसका हस्बैंड है और ओम प्रकाश और मलिक उसके बच्चे हैं। ये थी प्रेजेंट की कहानी। ओके, अब क्या होता है, यहाँ से पूरे देश में इंटरनल इमरजेंसी लग जाती है। ओके, जो कि 1975 से 77 तक चली थी। इमरजेंसी के बाद इन सब की लाइफ में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ओके, जो इंटरनल इमरजेंसी थी उसके बारे में हम कुछ बातें जानते हैं। इस इमरजेंसी की वजह से तीन मेजर प्रॉब्लम्स हुई थी। पहला, जो फंडामेंटल राइट्स हैं, जो मौलिक अधिकार थे, वे ख़त्म हो गए थे। दूसरी ये, आदमियों की सरकार जबरन नसबंदी करवा रही थी। तीसरी ये थी, शहर में जो स्लम्स थे उन्हें हटाने के नाम पर वहाँ से लोगों को किडनैप कर कर उनसे फोर्स लेबर करवा रहे थे, मीन्स उनसे मजदूरी करवा रहे थे उनकी मर्ज़ी के ख़िलाफ़, और उन्हें पैसे भी नहीं देते थे। इमरजेंसी के बाद इन चारों का रहना भी मुश्किल हो जाता है। इसी बीच क्या होता है, ओम प्रकाश और ईश्वर अपने गांव चले जाते हैं, पर इन दोनों को वहाँ की स्टेट पुलिस के द्वारा पकड़ लिया जाता है और सिटी को ब्यूटीफुल बनाने के नाम पर दीना के घर को भी तोड़ दिया जाता है। उसके घर पर बुलडोज़र चला दिया जाता है। जितनी भी झुग्गी थी, झोपड़ियाँ थीं, उन्हें सरकार के द्वारा हटा दिया जाता है। अब ये चारों बेघर हो गए। मनिक को अपना ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट मिलने वाला था, पर अब इमरजेंसी लग गई थी। ओम प्रकाश और ईश्वर से ज़बरदस्ती काम करवाया जा रहा था बिना किसी पैसे दिए। उनसे सड़क बनवाते थे सिटी को ब्यूटीफुल बनाने के नाम पर। ये दोनों वहाँ से भागना चाहते थे। वहाँ पर उन्हें एक भिखारी मिलता है जो कि दलाल है।
वे वहाँ पर जितने भी भिखारी थे जो भीख मांगते थे उनका लीडर था या यूँ का मालिक होता है। तो वे दोनों उस भिखारी को घूस देकर वहाँ से निकलने में कामयाब हो जाते हैं और अपने गांव चले जाते हैं। पर गांव में भी इनकी परेशानियाँ कम नहीं होती। ईश्वर जो था उसने अशरफ से टेलर का काम सीखा था। अशरफ बूढ़ा हो चुका है। वे अशरफ के घर पर रहने लगते हैं क्योंकि इनका घर जो था गांव में वे तो ठाकुर के द्वारा जला दिया गया था। उनके पिता और पूरे परिवार को ज़िंदा जला दिया था। और अगर बात करें दीना की तो वे वापस से अपने भाई नुशवा के ऊपर डिपेंड हो जाती हैं। अब अशरफ के घर पर आकर क्या हुआ ओम प्रकाश और ईश्वर के साथ वे जानते हैं। यहाँ पर आने के बाद भी इनकी परेशानियाँ और बढ़ गई थी। एक दिन ये दोनों रास्ते से जा रहे थे और सामने से ठाकुर आता है। तो ओम प्रकाश ठाकुर की तरफ मुंह करके थूक देता है। तो ठाकुर सोचता है अब मैं बदला लूँगा, मेरी बेइज्जती कैसे करी। ठाकुर को काम दिया जाता है कि जिसे भी नसबंदी करवानी है आप हमें बताएं। ठाकुर दोनों की जबरन नसबंदी करवा देता है। किसकी? ओम प्रकाश और ईश्वर की। ओम प्रकाश तो खाली 18 से 20 साल का होता है और ईश्वर की नसबंदी बहुत ही गंदी जगह पर होती है। वह जगह बिल्कुल भी हाइजीन नहीं थी, जिससे इसके पैर में गैंग्रीन बन जाता है और इसके पैर को काटना पड़ता है। ईश्वर अपंग हो जाता है और ओम प्रकाश अब कभी भी बाप नहीं बन पाएगा। दीना अपने भाई पे डिपेंड हो जाती है और मनिक अपने माँ बाप के घर वापस चला जाता है। मनिक अपनी कॉलेज लाइफ से बिल्कुल भी खुश नहीं था। उसकी कॉलेज में रैगिंग होती थी। कॉलेज में उसका एक दोस्त था अविनेश नाम का। वह पूरे कॉलेज का प्रेसिडेंट था, यानी छात्र नेता था, और वह मनिक को बहुत अच्छे से गाइड करता था। अविनेश को पॉलिटिक्स के चक्कर में मार दिया जाता है और उसकी सारी बहनें सुसाइड कर लेती हैं, क्योंकि उसकी बहनों को लगता है अब मनिक नहीं रहा तो उसकी शादी कौन करवाएगा, वे सब तो मनिक पर डिपेंड थी। तो ये सब तो इमरजेंसी के टाइम का था। ओके, अब हमें नॉवल में 1984 की कहानी बताई जाती है। 1984 का टाइम आता है, अब बहुत कुछ बीत चुका है। इसी बीच मनिक दुबई काम करने चला गया था क्योंकि उसकी वहाँ पर बहुत अच्छी जॉब लग गई थी। 1984 में वह वापस आता है तो उसे वापस आकर बहुत बुरी बुरी खबरें मिलती हैं, जैसे इंदिरा गांधी की हत्या कर दी गई थी सिख दंगों के कारण, इसके फादर की भी डेथ हो चुकी थी। फिर ये दीना दयाल से बात करता है तो जो दीना थी उनकी भी हालत बहुत बुरी थी। दीना से इसे ओम प्रकाश और ईश्वर के बारे में पता चलता है। जिस गांव में ओम प्रकाश और ईश्वर रहते थे अशरफ के घर पर, जो अशरफ थे उनकी भी डेथ हो चुकी थी और अशरफ के जो दामाद थे उन्होंने उसका घर बेच दिया था। तो ये दोनों गांव से वापस शहर आ गए थे। शहर में दोनों भीख मांगते थे। एक ट्रॉली के ऊपर ईश्वर बैठ जाता था और ओम प्रकाश उसे ढकाता था। इनका गुजारा भीख मांगने पर ही हो रहा था। मलिक जब दीना के घर उससे मिलने के लिए जा रहा होता है तो रास्ते में उसे ओम प्रकाश और ईश्वर भीख मांगते हैं, लेकिन वह उन दोनों को पहचान नहीं पाता।
अब जब मनिक ने इतनी सारी बुरी खबरें सुनी तो फ्रस्ट्रेशन में आकर वह ट्रेन के सामने आकर सुसाइड कर लेता है और इसी के साथ ये नॉवल यहाँ पर फिनिश हो जाती है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करिएगा, नहीं आई तो डिसलाइक करिएगा, कुछ पूछना चाहते हैं क्वेश्चन से कमेंट करिएगा। अगर आप किसी स्टोरी की समरी चाहते हैं तो आप मुझे उस स्टोरी का नाम कमेंट में बता सकते हैं। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.